फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे British poet Alfred Lord Tennyson की एक पोएम के बारे में जिसका नाम है The Brook. इसे 1886 में लिखा गया था, उनकी डेथ से छः साल पहले, और बहुत ही फेमस रही उनकी ये पोएम। ये पोएम एक ballad है जिसमें जो स्पीकर है वो खुद एक Brook है, यानी एक छोटी सी नदी, एक झील है। और वो क्या करती है, वो अपने बहने की जो रास्ता है जहाँ से वो बहकर गुजरती है उसके बारे में बताती है, अपने बहाव के बारे में बताती है, उस रास्ते के बारे में बताती है, और साथ ही उस रास्ते में उसे क्या कुछ दिखता है, किन चीज़ों से वो मिलती है, इस बारे में भी हमें बताती है। फ्रेंड्स, ये पोएम जो है ये 52 लाइंस की है और 4 लाइन स्टैंजा यानी क्वाट्रेन्स में बांटी गई है। टोटल 13 क्वाट्रेन्स हैं इस पोएम में, और साथ ही हर क्वाट्रेन की जो राइमिंग स्कीम है वो है A B A B. Friends, इस पूरी पोएम में दो बेसिक थीम्स को डिस्कस किया गया है। पहली थीम तो है ब्यूटी ऑफ नेचर, किस तरह ये जो Brook है ये अपने रास्ते से बहती जाती है और नेचर की खूबसूरतियाँ इसे दिखाई देती है, फूल दिखते हैं, पौधे दिखते हैं, पशु पक्षी दिखते हैं, इस तरह से नेचर की ब्यूटी। और दूसरा है ह्यूमन वर्सेस नेचर, कि ह्यूमन लाइफ जो है वो नेचर से कितनी डिफरेंट है। ह्यूमन लाइफ छोटी है, टेम्परोरी है, उनकी डेथ हो जाती है, जबकि जो Brook है वो परमानेंट है, साथ ही नेचर भी परमानेंट है। तो इसी पर ये पूरी पोएम बेस्ड है। आगे हम इस पोएम को डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स, Alfred Lord Tennyson एक British poet थे। उनका जन्म हुआ था 6 अगस्त 1809 में और उनकी डेथ हुई थी 6 अक्टूबर 1892 में। साथ ही वो ग्रेट ब्रिटेन और आयरलैंड के पोएट लॉरिएट भी रह चुके हैं और उनकी फेमस वर्क्स में क्लैरिबल, मैरिएना, यूलिसिस और टाइथोनस ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब आगे बढ़ते हैं और इस पोएम को पढ़कर समझने की कोशिश करते हैं। I come from haunts of coot and hern, यानी मैं एक ऐसी जगह से आता हूँ जहाँ पर हॉन्ट्स हैं, झुंड हैं, किनके? कूट्स के। कूट्स एक तरह के बर्ड होते हैं और साथ ही हर्न, हर्न फ्रेंड्स हेरॉन पक्षी के लिए कहा गया है। तो यहाँ पर इन पक्षियों के झुंड होते हैं। एक ऐसे वाटर बॉडी के पास से मेरी शुरुआत होती है। I make a sudden sally, यानी मैं अचानक से ही अपनी स्पीड बढ़ाता हूँ और आगे बढ़ता हूँ। And sparkle out among the fern. Friends, fern का मतलब उन छोटे पौधों से है जो ब्रूक के किनारे उगा करते हैं। तो उनके पास से ये झील बहती है, ब्रूक बहती है और इसका पानी जो है वो स्पार्कल करता है, चमकता है। To bicker down a valley, और फिर ये जो ब्रूक है ये धीरे धीरे बहती हुई एक वैली में यानी एक घाटी में पहुंचती है। By thirty hills I hurry down और स्लिप बिटवीन द रिजेस। आगे ब्रूक अपने रास्ते के बारे में बताता है कि वो अपने रास्ते में थर्टी हिल्स यानी तीस पहाड़ियों को क्रॉस करता है और साथ ही जो रिजेस होते हैं यानी पहाड़ों के बीच जो पत्थरों के छोटे-छोटे टुकड़े होते हैं उस रास्ते से बहती हुई ये ब्रूक आगे बढ़ती जाती है। By twenty thorps a little town and half a hundred bridges. और साथ ही ये कहाँ से गुजरती है तो ट्वेंटी थॉर्प से यानी ट्वेंटी विलेजेस से, गांव से, एक छोटे से शहर से और लगभग पचास ब्रिजेस से। इन सभी चीज़ों के सामने से, इनके बगल से होते हुए ये जो ब्रूक है ये आगे बढ़ती चली जाती है। Till last by Philip's farm I flow. और अंत में ये ब्रूक कहाँ पहुँचती है तो एक फार्म पहुँचती है जो कि फिलिप नाम के एक आदमी का है, वहाँ ये ब्रूक पहुँचती है। To join the brimming river. और वहाँ पहुंचकर ये क्या करती है, जो बड़ी नदियाँ हैं, जो बड़-, बहती हुई बड़ी नदियाँ हैं, उनमें जाकर ये मिल जाती है और वहाँ पर इसकी जर्नी जो है ये एंड होती है। For men may come and men may go but I go on forever. यानी कि भले ही आदमी आते हैं और आदमी जाते हैं मगर मैं हमेशा आगे बढ़ती रहती हूँ। इसका मतलब आप इस तरह से समझिए कि जो ह्यूमंस हैं वो इस दुनिया में आते हैं और फिर उनकी डेथ हो जाती है, वो मर जाते हैं, लेकिन ब्रूक जो है, ये जो झील है, नदी है, इसकी कभी डेथ नहीं होगी, इसका पानी हमेशा बढ़ता, बहता रहेगा और ये परमानेंट है। I chatter over stony ways in little sharps and trebles. यानी यहाँ पर ब्रूक बताती है अपनी जर्नी के बारे में कि मैं पथरीले रास्तों पर, स्टोनी वेज यानी ऐसे रास्ते जिन जो पत्थरों से बने हों, उन रास्तों पर आगे बढ़ती हूँ और मेरे मूवमेंट से कुछ साउंड पैदा होते हैं। ये जो चैटर वर्ड है ये साउंड के लिए यूज़ होता है। तो मेरे बहने से एक साउंड पैदा होता है म्यूज़िक की तरह, और ये कब होता है, जब मैं पथरीले रास्तों से गुजरती हूँ। I bubble into eddying bays, और फिर मैं बहती हुई बेज में, बेज का मतलब होता है फ्रेंड्स खाड़ी, जैसे बे ऑफ बंगाल है, तो वैसे ही मैं बहते हुए जो खाड़ियाँ हैं उनके पानियों में मिल जाती हूँ, उनमें बह जाती हूँ।
I babble on the pebbles और साथ ही जो किनारे पर छोटे छोटे पेबल्स छोटे छोटे पत्थर होते हैं, उनसे भी मैं टकराती हूँ। यानी मैं आगे बढ़ते हुए खाड़ियों में भी मिलती हूँ और जो मेरे बैंक्स के किनारे पर पत्थर हैं, उनसे भी मुलाकात करती जाती हूँ। With many a curve my banks I fret by many a field and fallow. अब ये ब्रूक जो है, ये बताती है कि मैं अपने रास्ते में एक कर्व लेती हूँ, यानी थोड़ा गोल घूम जाती हूँ और फिर मैं किधर से गुज़रती हूँ तो एक फील्ड के सामने से, ठीक है, एक फील्ड के सामने से और फैलो यानी फार्मलैंड के पास से, यानी मैं अपने रास्ते में थोड़ा गोल घूमती हूँ, एक कर्व लाइन में जाती हूँ और इस रास्ते से मुझे फील्ड्स मिलते हैं, फार्म हाउसेज मिलते हैं। And many a fairy foreland set with willow weed and mallow. और साथ ही मैं एक फोरलैंड से, एक खूबसूरत से बगीचे से या बड़े से फील्ड मेडो से गुज़रती हूँ, जो देखने में ऐसा लगता है मानो ये फेरीज़ का हो, परियों का हो, इतना ब्यूटीफुल है। और वहाँ पर क्या है, विलो वीड हैं, यानी घास के बड़े बड़े पौधे हैं और साथ ही मैलो हैं, यानी बहुत सारे फूल खिले हुए हैं। इसलिए वो जगह जो है और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रही है और ऐसा लगता है मानो ये परियों की रहने की जगह है। I chatter chatter as I flow to join the brimming river. और जैसे जैसे मैं उस बड़ी नदी से मिलने के लिए आगे बढ़ती जा रही हूँ तो मुझसे एक म्यूज़िक निकल रहा है, एक साउंड निकल रहा है, ऐसा लग रहा है जैसे मैं गुनगुना रही हूँ। For men may come and men may go but I go on forever. क्योंकि भले ही आदमी आते हैं और आदमी जाते हैं, लेकिन मैं हमेशा आगे बढ़ती रहती हूँ, मैं कभी नहीं रुकती, मैं ह्यूमंस की तरह टेम्परोरी नहीं हूँ, मैं परमानेंट हूँ। I wind about and in and out. अब आगे जो ये ब्रूक है ये अपने बहने के तरीके के बारे में बता रही है कि मैं कैसे आगे बढ़ती हूँ, तो जिग जैग करते हुए, जिग जैग मोशन होता है इस तरह का, तो इस तरह से मैं बहती भी जाती हूँ लैंड्स के बीच में। With here a blossom sailing, और यहाँ क्या है, मेरे पानी में एक ब्लॉसम यानी एक खिला हुआ फूल जो है वो भी बह रहा है। And here and there a lusty trout. Friends, trout आप जानते ही होंगे, एक फ़िश को कहा जाता है, तो मेरे पानी में एक ट्राउट नज़र आता है। And here and there a grayling. Grayling भी फ्रेंड्स फ्रेश वाटर फिश को कहा जाता है, तो वो भी मेरे पानी में खेलती हुई बहती हुई नज़र आती है। यानी ये जो झील है ये अपने साथ बहुत कुछ लेकर आ रही है, कुछ फूल जो इसमें टूट कर गिर पड़े हैं वो भी इसके साथ बहते जा रहे हैं, और साथ ही इसमें बहुत सारी मछलियाँ भी हैं।
And here and there a foamy flake upon me as I travel. Friends, पानी जो है वो इस ब्रूक में बहता जा रहा है, तो क्या होता है, पानी में बबल्स बनते हैं, फोम बनते हैं, यानी जिसे हम झाग कहते हैं वो बनती है और वो इस पर नज़र आ रही है। दूर से देखने पर इस ब्रूक पर झाग नज़र आ रही है जैसे जैसे ये आगे बढ़ रहा है। With many a silvery water break above the golden gravel. Golden gravel friends क्या हुआ, तो जो बैंक है, जो ब्रूक का किनारा है, उस पर जो मिट्टी है, सैंड है, छोटे-छोटे पत्थर हैं, वो शाइन कर रहे हैं धूप की रोशनी में और उसके बगल से ये पानी बहती भी जाती है, इस पर भी धूप की रोशनी पड़ रही है और ये स्पार्कल करती है बिल्कुल सिल्वर कलर की। तो जैसे ही ये पानी उस बैंक के बगल से गुजरता है तो एक सिल्वर और गोल्डन का कॉन्ट्रास्ट बन रहा है। And draw them all along and flow to join the brimming river. यानी मैं इन सभी चीज़ों को अपने साथ बहाता हुआ ले जाता हूँ, अपने साथ आगे ले जाता हूँ, कहाँ तो उस बड़े से बहते हुए नदी में मिलने के लिए। For men may come and men may go but I go on forever. ये लाइन फ्रेंड्स बहुत बार रिपीट होती है इस पोएम में। यही सेम बात है कि जो आदमी है वो आते हैं और फिर चले जाते हैं, लेकिन मैं हमेशा इसी दुनिया में रहूँगी, हमेशा आगे बढ़ती रहूँगी। I steal by lawns and grassy plots, I slide by hazel covers. यानी जो लॉन्स होते हैं, बड़े घास के मैदान होते हैं और जो फील्ड्स होते हैं, उसके बगल से मैं चुपके से निकल जाती हूँ। और जो हेज़ल कवर्स हैं फ्रेंड्स, हेज़ल नट आपने सुना ही होगा, तो ये जो हेज़ल हैं ये हेज़ल के पेड़ों के बारे में कहा जा रहा है। तो उनके जो कवर्स होते हैं, जो उनके लीफी झुंड होते हैं, उसके नीचे से मैं बहती हुई चली जाती हूँ। I move the sweet forget me nots. Friends, forget me not भी एक तरह के छोटे पौधे होते हैं, तो उन्हें भी ये जो झील है ये अपने रास्ते में बहा कर ले जाती है। छोटे-छोटे पौधे होते हैं, अपने पानी में इसे भी बहा कर ले जाती है। That grow for happy lovers. और ये जो फॉरगेट मी नॉट्स हैं ये किन के लिए उगते हैं, तो लवर्स के लिए उगते हैं। यानी ये जो प्लांट है ये लव का एक सिंबल है, लेकिन मैं इसे अपने साथ बहा कर ले जाती हूँ। I slip, I slide, I gloom, I glance. अब अपने बारे में ये ब्रूक कहती है कि मैं धीरे से जाती हूँ, फिसलती हुई चली जाती हूँ, छुप कर जाती हूँ और झांकते हुए जाती हूँ। मेरे जो रास्ते हैं उनमें अलग-अलग चीज़ें आती हैं, तो उनके हिसाब से मेरी बहाव जो है कभी वो स्पीड उसकी बढ़ जाती है तो कभी वो स्लोली होती है।
Among my skimming swallows. Friends, swallows एक तरह के पक्षी होते हैं, तो जो पक्षी हैं वो भी इस वाटर की, इस ब्रूक की जो सरफेस है उस पर आते हैं, ताकि क्या कर सके, जो छोटे-छोटे पानी में इंसेक्ट्स हैं उन्हें पकड़ सके, अपना खाना ढूँढने ये स्वैलोज इस ब्रूक के पास आते हैं। I make the netted sunbeam dance against my sandy shallows. Friends, netted sunbeam dance, अब इसका मतलब समझना होगा कि पेड़ों से जब धूप निकलती है तो क्या होता है, पत्तों से टकराते हुए कहीं छाँव होती है, कहीं धूप की रोशनी आती है, तो ऐसा लगता है मानो धूप का एक जाल बना हुआ है, बिल्कुल नेट की तरह। तो यहाँ पर उसी के बारे में बात कर रहे हैं, ये जो ब्रूक है बता रही है कि मेरे ऊपर जो सूरज की रोशनी पड़ती है उन पेड़ों से होते हुए ऐसा लगता है मानो कि एक नेट हो, एक जाल हो मेरे ऊपर, और पानी के मूवमेंट से वो जाल डांस कर रहा है। और ये सब कहाँ हो रहा है, तो उन बैंक्स के किनारे, क्योंकि बैंक्स पर वो पेड़ हैं, किनारे पर पेड़ हैं, तो उन पर से ये धूप गुजर रही है। I murmur under moon and stars in brambly wildernesses. और मैं क्या करती हूँ, जब रात के समय ट्रैवल करती हूँ तो मुझसे धीमी आवाज़ें आती हैं, ऐसा लगता है मानो मैं बड़बड़ा रही हूँ धीमे धीमे। और ये कब होता है, जब मैं वाइल्डरनेस यानी जंगलों से होकर गुजरती हूँ, तो उस समय क्या होता है, मुझसे धीमी आवाज़ें आती हैं। I linger by my shingly bars. Friends, linger का मतलब होता है रुकना या अपनी स्पीड को कम कर देना। तो मैं जब अपने शिंगली बार्स यानी अपने किनारे के पास से गुजरती हूँ, वो किनारा जहाँ पर छोटे-छोटे पत्थर हैं, तो वहाँ जाकर मैं अपनी स्पीड को थोड़ा कम कर लेती हूँ। I loiter round my cresses. Friends, cresses का मतलब होता है पानी वाले पौधे। जो पानी वाले पौधे होते हैं, बड़े-बड़े पत्तों वाले, उनके पास से जब ये झील गुजरती है, ये ब्रूक गुजरती है, तो अपने स्पीड को थोड़ा कम कर लेती है और वहाँ पर से आराम से गुजरती है। And out again I curve and flow to join the brimming river. और इन सबसे जब ये झील, ये ब्रूक आगे बढ़ती है तो ये फिर से अपनी स्पीड को बढ़ाती है, एक कर्व्ड रास्ते से जाती है। और इसे किस बात की अब जल्दी है, तो उस ब्रिमिंग रिवर, उस बड़ी सी बहती हुई नदी से मिलने के लिए। For men may come and men may go, but I go on forever. क्योंकि भले ही जो लोग हैं वो आते हैं और फिर चले जाते हैं, लेकिन मैं हमेशा यहीं रहती हूँ और हमेशा आगे बढ़ती रहती हूँ। यहाँ पर फ्रेंड्स ये पोयम ख़त्म होती है। बहुत ही फेमस पोयम है ये। सिंपली ये बताती है कि ब्यूटी ऑफ नेचर कितना है, ह्यूमंस तो कभी इसे सही तरीके से देख नहीं पाते और ह्यूमन लाइफ बहुत ही टेम्पररी है, ब्रूक से कोई कंपैरिजन नहीं है उसका। तो फ्रेंड्स ये थी Alfred Lord Tennyson की पोएम The Brook. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक और कमेंट करें।